नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SuperIAS पर। सो आज भारत के लिए और हर भारतीय के लिए एक बहुत ही गौरव का दिन है, बिकॉज आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इंडिया का पहला इंडिजिनस यानी कि स्वदेश निर्मित Aircraft carrier INS Vikrant है जिसकी कमीशनिंग की जा रही है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं INS Vikrant city is on the move, 18 floors, 1600 crew, 16 bed hospital, ऐसी कई सारी चीजें हैं जो कि आपको केवल एक पर्टिकुलर शिप में देखने को मिल जाती हैं। लेकिन दोस्तों आज से 2-3 महीने पहले की बात है, चाइना के द्वारा भी अपना पहला स्वदेश निर्मित Aircraft carrier जिसका नाम है fujian, इसको लॉन्च किया गया था। तो हमारे लिए अच्छा मौका बन जाता है दोनों चीजों की तुलना करना, और साथ ही में हम लोग ये भी डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से जो भारत का INS Vikrant है वो किस तरीके से fujian को क्लियरली आउटशाइन करता है, क्लियरली उसको पछाड़ता है। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है anirudh. यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए telegram channel के माध्यम से कर सकते हैं। ऑल राइट, सो सबसे पहले तो जैसे ही भारत ने INS Vikrant को कमीशन किया, उसमें वैसे ही India has now joined an elite club. इसमें दुनिया में बहुत ही कम देश आते हैं। सबसे पहले यूएसए, नंबर 2 पे यूके, तीसरे पे रशिया, चौथे पे फ्रांस, पांचवें पे चाइना और अब छठे पे इंडिया आ जाता है, because now we are in that group of countries जो कि अपने एयरक्राफ्ट कैरियर्स खुद से बना सकते हैं। सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, ये भारत के लिए एक बहुत ही बेहतरीन एग्जाम्पल है आत्मनिर्भरता का, क्योंकि इसका जो डिजाइन है वो भी कंप्लीटली इंडिजिनस है, इसकी जो कंस्ट्रक्शन है वो भी हमने कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड में करी है, and that is why it is a shining example in the nation's quest for Atmanirbhar Bharat and make in India initiative, क्योंकि इसमें हमने 76% से भी ज्यादा इंडिजिनस कंटेंट का इस्तेमाल किया हुआ है। बल्कि मैं यहां पे कहूंगा कि आत्मनिर्भरता के साथ साथ ये हमारे लिए सेल्फ रिलायंस का भी एक बहुत बड़ा उदाहरण है, क्योंकि अब भारत के पास 2 एयरक्राफ्ट कैरियर्स आ चुके हैं। मान लीजिए एक अगर मेंटेनेंस के लिए गया हुआ है तो हम लोग यहां पे दूसरा भी इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी कि हमें अब किसी और के ऊपर डिपेंडेंट करने की आवश्यकता नहीं है। ये आप लोग देख सकते हैं, this is the image of INS Vikrant जिसको कि आज ही यहाँ पे कमीशन किया गया है। आप ये भी देख सकते हैं कि कितना बड़ा ये यहाँ पे जहाज है, कितना बड़ा ये शिप है और कितना इंपोजिंग है, कितनी जगह ये समुद्र में घेरता है। ना इसी के साथ में चाइना ने रिसेंटली fujian को लॉन्च किया था। पहली बात तो लॉन्चिंग और कमीशनिंग में काफी फर्क होता है। लॉन्चिंग के बाद दोस्तों होती है सी ट्रायल्स। सी ट्रायल्स कितना देर तक चलेंगी ये किसी को नहीं मालूम होता, और सी ट्रायल्स के बाद जाकर के होती है कमीशनिंग, और कमीशनिंग के होने के बाद जाकर के होता है ऑपरेशनलाइजेशन। सो इस पूरे के पूरे टाइम में it can take on an average लगभग मान के चलिए कि कभी 2 साल लग सकते हैं, 4 साल लग सकते हैं, या फिर कभी कभार 8 से 9 साल भी लग सकते हैं। तो चाइना के द्वारा fujian, जिसको कि वो लोग टाइप 003 Aircraft carrier बोलते हैं, इसकी लॉन्चिंग हुई थी इसी साल जून 2022 में, 17 जून की ये वाली बात है। नाउ ये वाला जो Aircraft Carrier है ये चाइना का तीसरा Aircraft Carrier है। इसके पहले चाइना के पास लाइनिंग और शैंडोंग दो एयरक्राफ्ट कैरियर्स आपको देखने को मिलते हैं, लेकिन ये पहला Aircraft Carrier चाइना का ऐसा है जिसमें कि उसका जो डिजाइन है it is fully indigenous design जो कि हमें चाइना में देखने को मिला है। ये आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये चाइना का fujian aircraft carrier है जिसको कि रिसेंटली लॉन्च किया गया था। Now coming to the main point, अगर हम दोनों की तुलना करते हैं, सबसे पहला पॉइंट जहां पर हम लोग दोनों की कंपैरिजन करने वाले हैं that is the displacement tonnage. तो अगर डिस्प्लेसमेंट टनेज की बात करें, fujian Vikrant से काफी बड़ा है, बल्कि इतना बड़ा है कि इसकी जो डिस्प्लेसमेंट टनेज है ये अप्रॉक्सीमेटली अस्सी हजार टन के आसपास है, और जो विक्रांत की डिस्प्लेसमेंट टनेज है ये चालीस हजार से लेकर हमें forty five ton, forty five thousand ton के आसपास देखने को मिलती है। डिस्प्लेसमेंट टनेज बेसिकली इसकी जो परिभाषा है, this is the weight of the water that it displaces when it is floating with its fuel tanks full and all stores on board, और इसको हम लोग मेट्रिक टन्स में मेजर करते हैं। तो ये ऑब्वियसली यहाँ पे चाइना का fujian क्योंकि लेंथ में काफी बड़ा है तो इसकी जो डिस्प्लेसमेंट टनेज है ये अपने आप में काफी बड़ी हमें देखने को मिल जाती है। अगर हम लेंथ की ही बात कर लें तो fujian जो है this is probably the largest non American aircraft carrier in the world, जिसकी लेंथ जो है वो अप्रॉक्सीमेटली तीन सौ बीस मीटर के आसपास की है, विड्थ लगभग तिहत्तर मीटर के आसपास की है। वहीं अगर हम INS Vikrant की बात करें तो इसकी लेंथ इसकी तुलना में दो सौ बासठ मीटर के आसपास की है और इसकी जो बीम है दैट इज सिक्सटी टू मीटर्स और इसकी जो हाइट है दैट इज अप्रॉक्सीमेटली फिफ्टी नाइन मीटर्स। तो ऑब्वियसली अगर हम लेंथ और डिस्प्लेसमेंट की बात करें तो जी हाँ, विक्रांत की इसमें fujian के संदर्भ में काफी हमें कम देखने को मिल जाती है। But these are not the things जो कि एक Aircraft Carrier को पावरफुल बनाती हैं। एक Aircraft Carrier को पावरफुल बनाने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं दो। देखिए Aircraft Carrier क्या चीज है, ये बेसिकली एक चलता फिरता समुद्र के ऊपर चलता फिरता एक तरीके से हवाई अड्डा है जहां पर हम लोग कई सारे विमानों को, कई सारे लड़ाकू विमानों को टेक ऑफ करवाने की और लैंडिंग करवाने की कोशिश करते हैं। इसमें दो सबसे इंपॉर्टेंट चीजें आती हैं। नंबर वन आती है स्की जंप की टेक्नोलॉजी और नंबर टू हमें देखने को मिलते हैं कि कौन से कौन से लड़ाकू विमानों का आप लोग इस्तेमाल करते हैं। अगर हम लोग स्की जंप टेक्नोलॉजी की बात करें तो as the word tells you over here, तो स्की जंप टेक्नोलॉजी बेसिकली वो तकनीक होती है जिसका इस्तेमाल किया जाता है सो दैट लड़ाकू विमानों को यहाँ पे टेक ऑफ और लैंडिंग करवाई जा सके। बेसिकली टेक ऑफ के लिए ही इस्तेमाल होता है। The ski jump ramp on a carrier flight deck allows an aircraft to take off from a runway shorter than its required takeoff roll but still powered by its own power. तो बेसिकली उतना बड़ा रनवे तो पॉसिबल नहीं जितना कि हवाई अड्डे में होता है, लेकिन हाँ इतना रनवे बनाया जाता है कि उसको यहां पे टेक ऑफ करने में आसानी हो सके।
इसमें दोस्तों कुल मिला के तीन तरह की टेक्नोलॉजीज हमें देखने को मिलती हैं। सबसे पुरानी और सबसे ज्यादा यूजफुल टेक्नोलॉजी जो हमें देखने को मिलती है उसको हम लोग कहते हैं स्टोबार, जो कि हमें INS Vikrant के अंदर भी देखने को मिल रही है। विक्रांत जो है it can operate short take off but arrested landing aircraft, इसको दोस्तों स्टोबार कहा जाता है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से ये एक ऐसा कर्व लेके यहाँ पे बनाया हुआ है सो दैट एयरक्राफ्ट को टेक ऑफ करने में आसानी हो। इसमें क्या होता है कि जो यहाँ पे कर्व है उससे भी इसको हेल्प मिलती है, बाकी एयरक्राफ्ट का खुद का भी जो यहाँ पे प्रोपल्शन सिस्टम होता है वो भी इसको यहाँ पे टेक ऑफ करने में हेल्प करवा देता है। इसकी तुलना में अगर बात करें fujian के अंदर on paper in theory actually जो सिस्टम इस्तेमाल किया गया है वो असल में दुनिया का सबसे एडवांस सिस्टम इस्तेमाल किया गया है। It has a much more advanced system to launch its aircraft, जिसको कि ईमैल्स कहा जाता है, जिसकी फुल फॉर्म है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एयरक्राफ्ट लॉन्च सिस्टम, जो कि Aircraft carrier को एनेबल करता है to launch a broad range of aircraft. दोस्तों ईमाल्स जो है ये असल में एक टेक्नोलॉजी होती है जो कि होती है काटोबार टेक्नोलॉजी। तो काटोबार टेक्नोलॉजी का ही एक एडवांस्ड वर्जन होता है जिसको कि हम लोग ईमाल्स बोलते हैं। fujian इसी ईमाल्स टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करता है। EMALS uses powerful magnetic fields generated by electromagnetic induction motors, जिससे कि हम लोग एयरक्राफ्ट को प्रोपेल कर सकते हैं with the help of catapults. तो कैटापुल्ट्स बेसिकली क्या होते हैं कि एक गुलेल की तरह काम करते हैं। जैसे हमने स्टोबार में देखा तो यहां पर तो आपको यहां पर एक तरीके से कर्व देखने को मिलता है, लेकिन इस सिस्टम में क्या होता है कि आपका जो लॉन्चिंग डेक होता है ये बिल्कुल सीधा होता है, इसमें आपको कर्व देखने को नहीं मिलता है। और क्योंकि ये बिल्कुल सीधा होता है तो इसमें आपको बहुत ही पावरफुल कैटापुल्ट्स यानी कि बहुत ही पावरफुल गुलेलों का इस्तेमाल करते हैं, जिसके माध्यम से आपका जो एयरक्राफ्ट है वो यहाँ पे टेक ऑफ करता है। नाउ इसी में इंप्रूवमेंट करके बनाया गया ईमाल्स का सिस्टम जो कि पावरफुल मैग्नेटिक फील्ड्स का इस्तेमाल करता है, जिसकी वजह से इससे आप बड़े-बड़े एयरक्राफ्ट जो कि भारी होते हैं उनको भी लॉन्च कर पाते हैं। ना केवल ये बल्कि इस पर्टिकुलर सिस्टम के माध्यम से आप लोग ड्रोन्स को, लार्ज ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट को, बल्कि कहा जाता है कि एवैक्स को भी आप लोग इसके माध्यम से लॉन्च कर सकते हैं। नाउ आप सोचेंगे कि सब कुछ, सब कुछ तो fujian में बेटर है, लेकिन as I was telling you ये केवल ऑन पेपर बेटर है, इन थ्योरी बेटर है, रियलिटी में इसमें दो तीन हमें बड़ी दिक्कतें देखने को मिलती हैं, जिसकी वजह से fujian में काफी बड़ी दिक्कत आ जाती है। नंबर वन दिक्कत यह है कि ये वाला जो सिस्टम ईमाल्स का सिस्टम है ये दुनिया में केवल एक और Aircraft carrier है जो कि आज की घड़ी में इस्तेमाल कर रहा है, and that is the USS Ford. दोस्तों यूएसएस फोर्ड जो है ये यूएस नेवी का सबसे पावरफुल Aircraft carrier है, जिसकी लॉन्चिंग 2013 में हुई थी, जिसकी कमीशनिंग 2017 में हुई थी। चार साल लगे 2013 से 2017 में इसकी कमीशनिंग होने में चार साल लगे, और इसकी जो ऑपरेशनलाइजेशन है ये हमें 2022 में देखने को मिली थी। कहने का मतलब ये है कि यूएस की नेवी जो कि दुनिया की सबसे पावरफुल नेवी है, सबसे एडवांस्ड नेवी है, उसको इस पर्टिकुलर ईमैल्स सिस्टम को परफेक्ट करने में 9 साल का समय लग गया था। सो ऑब्जर्वर्स का यह मानना है that the ship's cutting edge electromagnetic catapults and other systems will need months of test, बल्कि मैं कहूंगा नॉट मंथ्स ऑफ टेस्ट, इसमें आपको ईयर्स ऑफ टेस्टिंग देखने को मिलने वाली है। सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग जो कि मैंने बताया कि इसमें जो टाइम पीरियड है वो बहुत लंबा लग जाता है। ये देखिए, अगर हम फोर्ड की बात करें, इसकी लॉन्चिंग 2013 में हुई, इसकी कमीशनिंग 2017 में हुई और इसकी जो ऑपरेशनलाइजेशन है वो हमें 2022 में देखने को मिली है। मोर इंपॉर्टेंटली ये वाला जो सिस्टम है इसमें इतने इश्यूज आ रहे हैं कि यूएसए खुद भी इस चीज को लेके उतना सेटिस्फाइड नहीं है, बिकॉज जितना उन्होंने सोचा था उतना ज्यादा एफिशिएंटली ये सिस्टम काम नहीं कर रहा। थर्ड इंपॉर्टेंट चीज यहां पर यह भी आती है कि ये वाला जो सिस्टम है ये इंडिया को भी यूएसए ने ऑफर किया था कि आप लोग हमारी ईमैल्स टेक्नोलॉजी के माध्यम से अपने एयरक्राफ्ट कैरियर्स को और पावरफुल बना सकते हैं। ये वाली खबर है 2018 की, लेकिन इंडिया ने इसको रिजेक्ट कर दिया था। इंडिया के इसको रिजेक्ट करने के पीछे कारण था इसके इंजन्स की बात आती है। नाउ यहां पर जो ईमैल्स का सिस्टम है दोस्तों, इसको ऑपरेट करने के लिए आपको चाहिए द मोस्ट पावरफुल इंजन जो कि धरती पे अवेलेबल है। यूएस का जो फोर्ड एयरक्राफ्ट कैरियर है उसमें हमें न्यूक्लियर इंजन, न्यूक्लियर रिएक्टर देखने को मिलता है, लेकिन जो चाइना का एयरक्राफ्ट कैरियर है, फिर भले वो उसका पहले दोनों हो और भले वो उसका fujian aircraft carrier हो, ये तीनों के तीनों कन्वेंशनल इंजन्स का ही इस्तेमाल करते हैं as compare to nuclear reactors, जिसकी वजह से उनकी जो पावर जनरेशन की कैपेसिटी है वो काफी ज्यादा सीमित हो जाती है। कितना समय वो समुद्र में लगा पाएंगे वो भी काफी सीमित हो जाता है, एंड ऑब्वियसली ईमेल्स को ऑपरेट कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे ये उन सभी चीजों पर डिपेंड करेगा। और क्योंकि India was very well sure कि अगर कन्वेंशनल सिस्टम का इस्तेमाल करना है तो सबसे बेस्ट जो टेक ऑफ टेक्नोलॉजी है वो यहाँ पे स्टोबार बनती है, और इंडिया जो है वो अपने INS Vikrant में इस्तेमाल कर रहा है L M twenty five hundred gas turbines, जो कि कन्वेंशनल टेक्नोलॉजी के ऊपर के ऊपर बेस्ड हैं, और उसके लिए सबसे एफिशिएंट जो आपका सिस्टम आता है that is the STOBAR system. और इसीलिए कहा जा रहा है कि ski jump technology on paper China के fujian की मच बेटर है, लेकिन प्रैक्टिकलिटी में बात करें तो इसमें इंडिया चाइना को काफी अच्छे से पछाड़ देता है। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज जो कि एयरक्राफ्ट कैरियर की उसको बताता है स्ट्रेंथ को, that is the on board aircraft. तो विक्रांत के पास करंटली हमें देखने को मिलेंगे 24 रशियन बिल्ट मिग 29 के फाइटर जेट्स, जो कि हमने हमारे INS Vikramaditya के ऊपर भी डिप्लॉय किए हुए हैं। इसके साथ ही में हम लोग कामोव 31 हेलीकॉप्टर्स जो कि रशिया से लिए हैं उनको भी ऑपरेट करेंगे, और M H sixty R multi role helicopters जो कि हमने यूएसए से प्रोक्योर किए हैं उनको भी हम लोग यहाँ पे ऑपरेट करने वाले हैं। इसके साथ ही में इंडियन नेवी बातचीत कर रही है यूएसए और फ्रांस के साथ कि हम लोग आने वाले टाइम में या तो यूएसए का जो बोइंग सुपर हॉर्नेट है या फिर हम लोग जो फ्रांस का रफाल है उसका इस्तेमाल करेंगे। नाउ चाइना के केस में क्या है कि चाइना के केस में उनका ये मानना है कि वो fujian के ऊपर ऑपरेट करेंगे जे फिफ्टीन टी। चाइना असल में अभी तक जो उसके पहले दो एयरक्राफ्ट कैरियर्स हैं उनके ऊपर भी जे फिफ्टीन का ही इस्तेमाल करती आ रही है और इसके लिए जे फिफ्टीन टी का इस्तेमाल करेंगे जो कि एक कैटापुल्ट एनेबल्ड वर्जन होने वाला है जे फिफ्टीन का ही। नाउ इसमें क्या प्रॉब्लम है कि जे फिफ्टीन की जो प्रॉब्लम है ये चाइना को काफी देर से तंग करती आ रही है because this is the only fixed wing carrier based aircraft जो कि उसके पास सर्विस में है। इसके अलावा चाइना के पास और कोई भी यहां पे लड़ाकू विमान नहीं है जो कि वो अपने इस पर्टिकुलर पोत के ऊपर से इस्तेमाल कर पाएगी। जे फिफ्टीन एयरक्राफ्ट जो कि चाइना करंटली ऑपरेट करती है, it were regarded as a major problem from the People's Liberation Army Navy, क्योंकि यहां पर जो इसका ईच प्लेन है उसका जो वेट है ये 18 टन से भी ज्यादा है, जो कि कैरियर्स के लिए बहुत भारी माना जाता है। और इसीलिए कहा जा रहा है कि अगर चाइना इनका इस्तेमाल करती भी है तो वो भारी मात्रा में नहीं कर पाएगी, और अगर करती भी है तो इसका टेक ऑफ करवाने में ही चाइना को काफी दिक्कतें यहां पर महसूस हो सकती हैं। सो दो बड़ी चीजें जो कि एक एयरक्राफ्ट कैरियर को एक स्ट्रॉन्ग एयरक्राफ्ट कैरियर बनाती हैं, that is the ski jump and the onboard aircrafts, वो दोनों ही चाइना काफी बड़ी मात्रा में फेस कर रहा है। बाकी आप लोग क्या सोचते हैं डेफिनेटली बताइए कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले आपको दोस्तों बता दूं कि Testbook आपके लिए लेकर आया है UPSC CSE 2023 के लिए स्कॉलरशिप टेस्ट 2.0। ये होने वाला है 4 सितंबर को। टेस्ट आप कभी भी ले सकते हैं शाम को 6 बजे से लेकर रात को 12 बजे तक, और टेस्ट का ड्यूरेशन 1 घंटे का होने वाला है, जिसमें आपको जीएस और सीसैट दोनों के सवाल पूछे जाएंगे और जो इसमें टॉप रैंकर्स होंगे उनको कई सारे इनाम जीतने का मौका भी मिलने वाला है। ये आप देख सकते हैं पिछले टेस्ट के विजेता हैं। अगर आप भी इनमें शामिल होना चाहते हैं तो टेस्ट में डेफिनेटली हिस्सा लीजिए, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इसके साथ ही में अगर आप लोग घर बैठ के UPSC की तैयारी शुरू करना चाहते हैं तो Testbook आपके लिए लेकर आया SuperCoaching, जिसमें कि यूजिंग अ सिंगल सब्सक्रिप्शन आपको यहाँ पे सभी टीचर्स के नोट्स, स्टडी नोट्स और साथ में क्लासेस भी अवेलेबल करवाई जाएंगी। सभी चीजें आपको अवेलेबल होंगी 3000 रुपीज पर मंथ में। अगर आप लोग मेरा referral code A two sir use करते हैं तो you will get attractive discounts as well. Thank you so much for listening. Stay tuned and stay safe.